स्वागत है आप सभी का science and fun पे, जहां पे टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। और आज हम लोग मिले हैं organic chemistry के लेक्चर नंबर फोर के लिए। लेक्चर नंबर थ्री बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, जहां पे हम लोगों ने बात की कि अगर एक कंपाउंड के अंदर एक से ज़्यादा फंक्शनल ग्रुप आ जाएं तो नामकरण कैसे किया जाता है। और वहीं पे हमने साथ साथ सीखा कि बॉन्ड लाइन डायग्राम्स क्या होते हैं और बॉन्ड लाइन डायग्राम्स कैसे बनाए जाते हैं और उनको कैसे स्ट्रक्चर में कन्वर्ट करते हैं। फिर मैंने कुछ आपको सवाल होमवर्क में भी दिए थे। अब बात रही असाइनमेंट की, तो मैंने आपसे लास्ट वीडियो में कहा था कि आपको एक असाइनमेंट मिलेगा जो कि हम लोगों ने science and fun ऐप पे डाल दिया है। आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके ऐप का लिंक मिलेगा, वहां पे आप जाएंगे, आपको फ्री पी डी एफ में इलेवेंथ सेक्शन में जाके आपको असाइनमेंट मिल जाएगा और उसी के नीचे उसके आंसर भी मिल जाएंगे। तो ये ऑब्वियस बात है कि पहले आप लोग उसके असाइनमेंट को डाउनलोड कर लीजिएगा और उसको कीजिएगा, और उसके बाद फिर आप क्या कीजिएगा, उसके सॉल्यूशन को देखिएगा। ईमानदारी वाली बात तो यही है, ठीक है जी। और अगर आप वो असाइनमेंट करेंगे तो प्लीज़ आप उसको फोटो खींच के मुझे इंस्टाग्राम पे टैग ज़रूर कीजिएगा, ताकि मैं देखूं कितने बच्चों ने उस असाइनमेंट को किया हुआ है, ठीक है जी। चलिए, और अगर आप इंस्टाग्राम पे नहीं है तो कोई बात नहीं, उसको इंस्टाग्राम पे उसके लिए आने की ज़रूरत नहीं है। जस्ट एक ऐसे ही बात कर रहा हूँ कि जो जो है प्लीज़ टैग ज़रूर कीजिएगा स्टोरी डाल के कि अगर आप वो असाइनमेंट को कर रहे हैं तो, क्योंकि क्वेश्चंस बहुत अच्छे अच्छे हैं, कुछ सवाल ऐसे भी हैं जो आपने कभी देखे नहीं होंगे उस असाइनमेंट के अंदर। तो जाए असाइनमेंट डाउनलोड करें और उसे सॉल्व करें। लेकिन आज हम लोग क्या कर रहे हैं, अच्छा उनमें से कुछ क्वेश्चंस, दो चार क्वेश्चन ऐसे भी हो सकते हैं जो आपके अटकेंगे, लेकिन आज वाली क्लास देखने के बाद वो क्वेश्चंस भी आपके सॉल्व हो जाएंगे, क्योंकि आज वाली क्लास में हम एक्चुअली में वो वाले नॉमेनक्लेचर के ऊपर काम करने जा रहे हैं जिनमें ब्रांच्ड चीजें आ जाती है। मतलब ब्रांच्ड के अंदर सब ब्रांच, ब्रांच तो अभी तक करते ही आए थे, लेकिन कभी कभार ब्रांचिंग के अंदर भी ब्रांचिंग आ जाती है, ऐसी चीजों का। अच्छा, पहली बात तो आज का लेक्चर थोड़ा छोटा होगा, रीजन बीइंग क्योंकि आज हम सिर्फ एक मेन टॉपिक पे फोकस कर रहे हैं, वो है सब ब्रांचिंग, ताकि हम नॉमेनक्लेचर के अलग लेक्चर बना दें। ऑल दो हम एक और चीज आज पढ़ने वाले हैं, वो है कि साइक्लिक कंपाउंड्स में जब ब्रांचिंग होती है तो नामकरण कैसे होता है, ताकि आप असाइनमेंट भी कर सको ढंग से। चलिए, तो सबसे पहली बात तो हम लोग बात करेंगे यहाँ पे सब ब्रांचिंग के अंदर भी ब्रांचिंग आ जाए, मतलब कि ब्रांच के अंदर ब्रांच, जिसको मैं सब ब्रांचिंग कहता हूं। मेरे हिसाब से इसका एज सच कोई नाम है नहीं, लेकिन मैं इसको सब ब्रांचिंग कह देता हूं, यानी ब्रांच के अंदर ब्रांच। अब आप सोच रहे होगे कि ब्रांच के अंदर ब्रांच का मतलब क्या है, ये क्या कह रहे हैं सर ब्रांच के अंदर ब्रांच। तो मैं आपको एक क्वेश्चन करके देता हूं, आप खुद समझ जाओगे। Like C H three C H two C H C H two C H two C H three, यहाँ पे हमारे पास सी एच है, यहाँ पे हमारे पास सी एच थ्री और यहाँ पे भी हमारे पास सी एच थ्री। अब अगर आप ये देखें तो इसमें आप जब लॉन्गेस्ट चेन चुनोगे तो ये ऑब्वियस है कि लॉन्गेस्ट चेन हमारी सीधी वाली आ जाएगी। इसमें अगर आप अपने लॉन्गेस्ट चेन चुनते हो तो लॉन्गेस्ट चेन हमारी ये सीधी वाली लॉन्गेस्ट चेन आ जाएगी। अब ये जो सीधी वाली हमारे पास लॉन्गेस्ट चेन आई है, अब अगर आप ध्यान दें तो इस लॉन्गेस्ट चेन में आप अगर सब ब्रांचिंग में देखें तो यहाँ पे ब्रांचिंग तो है लेकिन ब्रांचिंग के अंदर भी ब्रांच है। कैसे? अगर आप ब्रांचिंग में जाएं तो आप उस ब्रांचिंग में दो कार्बन, एक दो या एक दो लेंगे तो कोई ना कोई बाहर रह जाएगा। जैसे अगर आप इन दो को चेन के अंदर लेते हो, मान लो इन दोनों को आप चेन के अंदर लेते हो तो ये वाला बाहर रह जाएगा, इन दोनों को लोगे तो ये वाला बाहर, क्योंकि आप शुरुआत कहां से कर सकते हो, आप शुरुआत करोगे जहां से वो ब्रांच शुरू है। जैसे इस वाले कार्बन से ब्रांचिंग की शुरुआत हो रही है तो आप यहां से या तो लेफ्ट में जाओगे या तो राइट में, तो कोई ना कोई कार्बन बाहर रह जाएगा जिसको हम सब ब्रांचिंग कहते हैं। अब ऐसे लोगों का नामकरण हम लोग कैसे करते हैं, इसके लिए एक अलग फॉर्मेट है जिसमें हम लोग ब्रैकेट में इसका नाम लिखेंगे। सबसे पहली बात तो ये पूरी चेन तो है ही अपने आप में, जिसमें वन टू थ्री या वन टू थ्री फोर, तो वन टू थ्री पे बैठा हुआ है फोर फाइव सिक्स, तो थ्री पे बैठा हुआ है ये पूरा। अब इसमें भी दो कार्बन आप देख सकते हैं कि वन और टू यहाँ पे है। अब यहाँ पे वन पे जो बैठा हुआ है उसको मिथाइल बोलेंगे। अगेन दो तीन क्वेश्चन करने के बाद ये समझ में आता है अच्छे से। वन पे बैठा हुआ है मिथाइल, लेकिन ये पूरा का पूरा कौन है, ये पूरा का पूरा सेटअप थ्री पे बैठा हुआ है, तो थ्री। अब यहां पे इसका जो नाम है, क्योंकि ये सब ब्रांच है तो आपको ब्रैकेट में लिखना होगा, ये बात ध्यान रखना। इसके खुद के वन पे बैठा हुआ है मिथाइल, इसके खुद के वन पे बैठा हुआ है मिथाइल, इसके खुद के वन पे बैठा हुआ है मिथाइल, और ये पूरा है हमारे पास इथाइल, और ये पूरा है हमारे पास इथाइल। तो यानी वन पे मिथाइल और ये पूरा इथाइल, क्योंकि है तो ये एल्काइल ग्रुप ही। अब ये ब्रैकेट क्लोज हो गया, इसका नाम हमने कर दिया। अब यहां पे हमारे पास आप देख सकते हो कि छह कार्बन है, तो आंसर आ जाएगा हेक्सेन, आंसर आ जाएगा हेक्सेन। नहीं समझ में आया सर, एक बारी में कैसे आ जाएगा? चलो आओ एक और सवाल। C H three C H two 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 C H three. अब ध्यान से देखना, यहां पे आ गया C H two C H C H two और यहां पे आ गया सी एच थ्री, ठीक है ना। अब अगर आप लॉन्गेस्ट चेन की बात करोगे तो ये तो ऑब्वियस है कि लॉन्गेस्ट चेन ही सीधी वाली हो जाएगी, क्योंकि एक दो तीन चार पाँच छः सात है और यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः सात है, है ना। तो एक कार्बन कैसा करते हैं, यहाँ पे बढ़ा देते हैं ताकि आपकी और कंफ्यूजन खत्म हो जाए कि यार लॉन्गेस्ट चेन तो अब हमारे पास यही है, चाहे कुछ भी हो जाए, ठीक है जी। अब इस हिसाब से बात करें तो वन टू थ्री फोर पे है और one two three four five पे है, तो इस हिसाब से बात करें तो हमारे पास यहाँ पे आ रहा है one two three four five six seven eight, तो यहां पे हमारे पास फोर पे ये चीज बैठी हुई है। अब ये जो चीज है आप देख सकते हैं सब ब्रांच है, मतलब कि ब्रांच के अंदर भी ब्रांच है। आप देख सकते हैं ब्रांच के अंदर भी ब्रांच है। तो ये फोर पे बैठा हुआ है, ये पूरा का पूरा हिस्सा फोर पे बैठा हुआ है। अब फोर पे क्या बैठा हुआ है, तो इसमें हम नंबरिंग शुरू करेंगे। शुरुआत ब्रांच वाले की नंबरिंग की हमेशा वहीं से शुरू हो सकती है जहां से एक्चुअली में ब्रांचिंग है, आप कहीं और से शुरू नहीं कर सकते। तो वन टू थ्री, अब इसके खुद के टू पे आप देख सकते हैं एक सब ब्रांच है, तो इसका नाम कैसे होगा? पहली बात तो है पूरा का पूरा जो ब्रांच है वो फोर पे बैठा हुआ है, फिर ब्रैकेट लगाएंगे। अब इसके खुद के टू पे मिथाइल है, इसके खुद पे टू पे मिथाइल है, और ये एक दो तीन मतलब कि प्रोपाइल है, ये एक दो तीन यानी कि प्रोपाइल है, इसके टू पे मिथाइल है और ये प्रोपाइल है। इसके बाद एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ का मतलब है ऑक्ट, सब में सिंगल बॉन्ड है एन, तो नाम हो जाएगा ऑक्टेन, तो नाम हो जाएगा ऑक्टेन, क्योंकि ब्रांच के अंदर जब सब ब्रांच आ जाए तो उसमें ब्रैकेट आ जाएगा। ठीक है जी। आओ एक मतलब क्वेश्चन तो हम बहुत करेंगे, लेकिन ऐसे टाइप के आओ एक क्वेश्चन और कर लेते हैं। लाइक like, ऐसा करते चलो आप बॉन्ड लाइन के फॉर्म में बनाते हैं, because अब तो हम बॉन्ड लाइन भी सीख चुके हैं। जैसे ये, ठीक है ना। अब सबसे पहले इसका अगर हम नॉर्मल स्ट्रक्चर बनाए तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात, इसमें एक दो तीन चार पे, एक दो तीन चार पे, एक दो तीन यानी एक दो तीन है, और सेकंड पे आप देख सकते हैं कि एक कार्बन है। ठीक है जी, इस प्रकार से नाम हो गया। अब इसमें हमारे पास again one two three four five six seven, ऐसा करते हैं यहाँ पे अगेन एक कार्बन और ले लेते हैं, ठीक है, और इसमें भी एक ब्रांच डालते हैं जस्ट थोड़ा सा और अलग करने के लिए इसको, ठीक है जी। अब अगेन इस वाले में मैं हाइड्रोजन नहीं लगा रहा हूँ, ठीक है ना, इस वाले में हमारे पास लॉन्गेस्ट चेन जो है वो ये आ जाएगी, ये हमारे पास लॉन्गेस्ट चेन हो जाती है। इसमें अब हम लोग नंबरिंग की शुरुआत वन टू थ्री फोर से करेंगे, तो one two three four five six seven eight. आप देख सकते हैं कि सेवन पे हमारे पास मिथाइल है, ये तो बहुत नॉर्मल है, लेकिन यहाँ पे फोर पे सब ब्रांचिंग है, क्योंकि यहाँ पे वन टू थ्री यहीं से शुरू करना पड़ेगा आपको। इसके टू पे भी ब्रांचिंग है, तो टू पे बैठा हुआ है कौन, मिथाइल, ये कौन है, प्रोपाइल, और ये पूरा का पूरा सेटअप फोर पे है, तो फोर, ये कहां बैठा हुआ है देखो, फोर पे कौन है, ये कौन है भाई, ये कौन है, प्रोपाइल, लेकिन इसके टू पे मिथाइल है, तो फोर टू मिथाइल, एक दो तीन का मतलब है प्रोपाइल। अब यहां पे सेवन पे भी एक है, सेवन पे बैठा हुआ है मिथाइल, सेवन पे बैठा हुआ है मिथाइल, और ये पूरा आठ कार्बन है, आठ कार्बन का मतलब ऑक्ट है, सब में सिंगल बॉन्ड है तो एन तो ऑक्टेन हो गया। तो ये हो गया four two methyl propyl seven methyl octane, ये नाम इसका हो गया। डन है, डन है, डन है, डन है। तो अब आपको ऐसा लग सा रहा होगा कि ये मुझे समझ में नहीं आ रहा है, बट एक्चुअली में थोड़ा सा मेहनत मांगता है, थोड़ा सा समय मांगता है इसको। आप अभी मैं ऐसा नहीं कि मैं और क्वेश्चन नहीं करा रहा, नहीं नहीं, अब हम साइक्लिक कंपाउंड में जाएंगे तो इसके ही क्वेश्चन करेंगे, ब्रांचिंग को, sub-branching को और साइक्लिक कंपाउंड्स को मिला देंगे तो क्वेश्चन उसी के ऊपर हो रहे हैं। लेकिन आपको पहले इनको एक बार गो थ्रू ढंग से कर लेना है, ठीक है ना। चलो आओ अब आगे बढ़ते हैं और sub-branching के तरफ चलते हुए साइक्लिक पे भी चल लेते हैं। जैसे कि मान लो पहली बात तो हमारे पास, अच्छा I hope आपको पता हो, नहीं पता तो मैं बता देता हूं, जब बेंजीन के ऊपर OH लगा होता है तो इसको हम लोग फिनॉल कह देते हैं। मैं कुछ इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स यहाँ पे लिख देता हूं। जब बेंजीन के ऊपर एन एच टू लगा होता है तो इसको हम लोग एनिलीन कह देते हैं। जब बेंजीन के ऊपर सी ओ ओ एच लगाओ यानी कार्बोक्सिलिक लगाओ, इसको बेंजोइक एसिड कह देते हैं। और ऐसे ही जब बेंजीन के ऊपर क्लोरीन वगैरह लगाओ उसको तो क्लोरोबेंजीन बोल देंगे, ब्रोमीन लगाओ तो ब्रोमोबेंजीन बोल देंगे, है ना। ऐसे इथाइल यानी सॉरी सी एच थ्री यानी मिथाइल लगाओ, इसको वैसे मिथाइल बेंजीन भी बोलते हैं, बट इसको प्यार से टॉलिन भी कहा जाता है। और ऐसे ही अगर हमारे पास बेंजीन के ऊपर एल्डिहाइड लगाओ तो इसको बेंजेल्डिहाइड भी कह दिया जाता है। ओहो क्या लिख रहा हूं मैं, इसको बेंजेल्डिहाइड भी कह दिया जाता है, इसको बेंजेल्डिहाइड भी कह दिया जाता है, तो इसको बेंजेल्डिहाइड भी कह दिया जाता है, ठीक है। तो ऐसा है। अब अगर बेंजीन रिंग चेन मतलब कि हमारे मेन चेन में ना हो लेकिन साइड में हो, उसे फिनाइल कह देंगे। मैं यहाँ पे एक नोट का पॉइंट लिख देता हूं, benzene ring in branched side chain, जब वो ब्रांच साइड चेन में जाएगा उसे फिनाइल कह देते हैं, is called phenyl. तो उसको एक नया नाम दिया जाता है, वो है फिनाइल। मैं भी आपको क्वेश्चन कराऊंगा, आप समझोगे। अब हम ये जो बोर्ड है ये आप चाहे कहीं पे नोट कर लो या याद कर लो कि कुछ सवाल इसी से रिलेटेड हम लोग करने वाले हैं। अब कुछ सवाल हम लोग इसी बोर्ड से रिलेटेड जो है वो थोड़ा से करने वाले हैं। चलो अब जैसे कि मान लो हमारे पास आता है पहला बेंजीन है, उसके ऊपर OH लगा है और यहाँ पे मान लो Cl है, ठीक है ना। अब आप देख सकते हैं कि ये तो फिनॉल है, लेकिन इसी और हम OH को प्रेफरेंस देंगे। हमने आपको एक सीरीज पढ़ा रखी है, उसमें हम प्रेफरेंस सीरीज पढ़ते हैं कि OH को पहले प्रेफर किया जाएगा या हेलोजन को, तो ऑब्वियस बात है OH को। तो ये तो हमारा फिनॉल हो गया, लेकिन इसके टू पे क्लोरीन लगा हुआ है, तो इसका नाम हो जाएगा टू क्लोरो इसका नाम हो जाएगा टू पे लगा हुआ है क्लोरो और वैसे ओवरऑल ये हो जाएगा फिनॉल, तो नाम हो जाएगा टू क्लोरोफिनॉल, इसका नाम हो जाएगा टू क्लोरोफिनॉल, ठीक है जी, क्योंकि टू पे लगा हुआ है क्लोरो और वैसे पूरा OH पीछे मैंने अभी आपको बताया फिनॉल है। ऐसे ही मान लेते हैं हमारे पास यहाँ पे सी ओ एच लगा हुआ है और यहाँ पे C H two C H three लगा हुआ है और यहाँ पे मान लो सी एच थ्री लगा हुआ है। तो नंबरिंग यहाँ से शुरू करेंगे because जहाँ पे कार्बोक्सिलिक खड़ा होता है नंबरिंग वहीं से शुरू होती है। तो वहाँ पे वापस से एक दो तीन है, तो यहाँ वन है, यहाँ टू है, यहाँ थ्री है, तो यहाँ पे आ गया टू, यहाँ पे आ सॉरी यहाँ पे आ गया वन, यहाँ पे आ गया टू, यहाँ पे आ गया थ्री, यहाँ पे आ गया फोर। तो फोर पे लगा हुआ है मिथाइल और थ्री पे लगा हुआ है इथाइल, और इथाइल को पहले हम लिखेंगे तो थ्री पे आ गया ethyl A B C D के हिसाब से, थ्री पे हमारे पास आ गया इथाइल, फोर पे हमारे पास आ गया मिथाइल, फोर पे हमारे पास आ गया मिथाइल, थ्री पे हमारे पास आ गया इथाइल, फोर पे आ गया हमारे पास मिथाइल, और ये पूरा का पूरा हमारे पास हो गया बेंजीन के ऊपर जब सी ओ एच लगता है तो आज ही मैंने आपको बताया कि इसको हम लोग बेंजोइक एसिड बोल देता है, तो ये हमारे पास बेंजोइक एसिड हो जाएगा, ये हमारे पास बेंजोइक एसिड हो जाएगा, ठीक है जी, डन है जी। चलिए इसके बाद अगर आगे बात करें कुछ और सवाल। अच्छा मैं क्या कह रहा था आपको कि अगर हमारा बेंजीन चेन के बाहर आ जाए, अगर हमारा बेंजीन चेन के बाहर आ जाए तो उस दौरान हम लोग उसका नामकरण कैसे करेंगे। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कि हमारा जो बेंजीन है वो चेन के बाहर आएगा, क्यों? क्योंकि हमारी जो मेन चेन हो जाएगी, हमारी जो मेन चेन हो जाएगी वो ये हो जाएगी। क्यों हमारी मेन चेन ये क्यों होगी? क्योंकि भैया हमारे दो फंक्शनल ग्रुप्स यानी कि अल्कोहल और एल्डिहाइड ऊपर वाली चेन में है, तो बेंजीन को हमें साइड चेन में लेके जाना पड़ेगा क्योंकि हमें सारे फंक्शनल ग्रुप्स चेन में लेने होते हैं। और और एल्डिहाइड को ऑब्वियसली बात है प्रेफरेंस भी देंगे हम लोग, तो यहाँ वन आ जाएगा, यहाँ टू आ जाएगा, यहाँ थ्री आ जाएगा, यहाँ फोर आ जाएगा। अब एल्डिहाइड को क्योंकि ज़्यादा प्रेफरेंस मिलती है तो नाम के आगे OH को हम हाइड्रोक्सी बोल देंगे। अब तक तो ये रट गया होगा, लास्ट लेक्चर पूरा इसी के ऊपर था। और यहाँ पे बेंजीन साइड चेन में तो इसको फिनाइल बोला जाएगा। बेंजीन यहाँ पे जो है वो साइड चेन का हिस्सा है तो इसको फिनाइल कहा जाएगा। तो साइड चेन का अगर हिस्सा है तो इसको बोल दिया जाएगा। अच्छा नाम के आगे आना क्या क्या है भाई? हाइड्रोक्सी है और फिनाइल है, और हाइड्रोक्सी और फिनाइल में H पहले आता है तो इसका नाम हो जाएगा टू हाइड्रोक्सी, टू हाइड्रोक्सी। ये पूरा हमारे पास चार कार्बन है और चौथे पे हमारे पास फिनाइल है, four phenyl, two hydroxy four phenyl, two hydroxy four phenyl. इस पूरे में चार कार्बन है हमारे पास। Again two hydroxy four phenyl, चार कार्बन है, मतलब कि हमारे पास ये हो गया but. Two hydroxy four phenyl but. But के आप देख सकते हैं सब में सिंगल बॉन्ड है एन, नाम के पीछे हमारे पास अल है तो ब्यूटेनल, तो two hydroxy four phenyl butanal इसका नाम हो जाएगा। Two hydroxy four phenyl butanal इसका नाम हो जाएगा, समझ गए? तो ये इसका नामकरण हो जाएगा।
बेंजीन जब भी साइड चेन में आए तो उसको हम फिनाइल बोल देते हैं, ठीक है जी। आओ दो चार क्वेश्चन इसके ऊपर और कर लेते हैं। मान लेते हैं हमारे पास आता है C H three C H, जैसे कि ये आ जाता है मान लो, ठीक है। अब आप यहाँ पे अगर देखेंगे तो हमारे पास यहाँ पे साइनाइड है यानी कि नाइट्राइल है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास कीटोन है। अब कीटोन और साइनाइड में हम लोग साइनाइड को यानी कि नाइट्राइल को ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं, और ये तो हमारा साइड चेन में आएगा ही आएगा। तो वन, कलर चेंज कर देते हैं थोड़ा सा, हाँ, one two three four five, और यहाँ पे आ गया हमारे पास सिक्स। अब फाइव पे आने वाला है फिनाइल और थ्री पे आने वाला है हमारे पास कीटो, कैलो या ऑक्सो। वैसे ऑक्सो ज़्यादा बेहतर रहता है, तो थ्री पे ऑक्सो तो और फाइव पे फिनाइल। तो पहले कौन आता है, एम एन ओ पी, तो ओ पहले आता है, तो थ्री पे हमारा लग गया ऑक्सो और फाइव पे आप देख सकते हैं ब्रांच है, तो फाइव पे हमारा लग गया फिनाइल, फाइव पे हमारा लग गया फिनाइल, तो थ्री पे लग गया हमारा ऑक्सो और फाइव पे लग गया हमारा फिनाइल। छह कार्बन यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि हेक्स के हैं, छह कार्बन जो कि आप देख सकते हैं हेक्स के हैं, तो हेक्स हो गया। सब में सिंगल बॉन्ड है तो एन हो गया, और नाम के पीछे नाइट्राइल आना तो ई आएगा, तो नाम के पीछे आ जाएगा वन नाइट्राइल या नाइट्राइल, तो नाम हो जाएगा three oxo five phenyl hexane nitrile. अब दो क्वेश्चन और ऐसे करते हैं जिसमें बेंजीन हमारा सब ब्रांच चला जाए, फिर दो क्वेश्चन आपको मैं दूंगा अभी करने के लिए ताकि हम आंसर भी मैच कर सकें। चलिए, क्या बेंजीन में भी सब ब्रांचिंग हो सकती है? उसी का तो वेट कर रहे थे हम लोग अभी तक, है ना भाई। चलो आप भाई, ये बेंजीन है और बेंजीन के इधर हमारे पास Cl लगा हुआ है, ठीक है। अब इधर हमारे पास C H है, इसके इधर O H है, इधर मान लो सी एच टू है और इधर सी ओ ओ एच है। अब इसका नामकरण मैं कराऊंगा और एक ऐसा ही क्वेश्चन और मैं कराऊंगा, फिर एक आप दो आपको करने होंगे, ठीक है जी। चलिए, तो अगेन यहाँ पे बेंजोइक एसिड आ गया, जहां बेंजोइक एसिड खड़ा होता है लाइन जो है वो वहीं से ही शुरू हो जाती है बच्चों, और इस हिसाब से ये नाम के आगे आएगा हाइड्रोक्सी और ये भी नाम के आगे आएगा, लेकिन अब ये सिर्फ फिनाइल नहीं है। अब अच्छा, और मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि सब ब्रांचिंग में जहां से ब्रांच शुरू होती है वहीं से ही आपको नंबर देना जरूरी है। तो यहां से आपका वन आ गया, ये टू आ गया, ये थ्री आ गया और ये फोर आ गया। अब ये जो है ये फोर पे, ये जो पूरा का पूरा हिस्सा है जो कि फोर पे है, उसको हम कैसे नामकरण करेंगे? तो पहली बात तो इसको सिर्फ फिनाइल बोलते हैं, लेकिन ये फोर पे इसके क्लोरो भी है, तो फोर क्लोरोफिनाइल, समझ गए समझ गए। अगर इस पे क्लोरीन ना लगा होता तो ये सिर्फ फिनाइल होता, लेकिन इसके फोर पे क्लोरीन लगा हुआ है तो फोर क्लोरोफिनाइल हो जाएगा, फोर क्लोरोफिनाइल हो जाएगा, तो इसका नाम हो जाएगा फोर क्लोरोफिनाइल, जो कि कहां बैठा हुआ है, फाइव फोर पे बैठा हुआ है, तो फोर पे बैठा हुआ है, फोर क्लोरोफिनाइल, ये कलर दिख रहा है ना भाई, हाँ, फोर पे बैठा हुआ है फोर क्लोरोफिनाइल ब्रैकेट क्लोज, इसके थ्री पे बैठा हुआ है हाइड्रोक्सी, इसके थ्री पे बैठा हुआ है हाइड्रोक्सी, और ये एक दो तीन चार पांच का मतलब हमारे पास पेंट है, पांच का मतलब हमारे पास पेंट है, सब में सिंगल बॉन्ड है, एन है, नाम के पीछे ओइक एसिड आना है तो पेंटेनोइक एसिड इसका नामकरण हो जाएगा। डन है, पक्की बात है। अब बिल्कुल सिमिलर एक और क्वेश्चन मैं आपको यहां पे कराऊंगा जो कि कनेक्टेड होगा सब ब्रांचिंग से, फिर दो क्वेश्चन आपको कर देने हैं खटाक से, ठीक है जी। चलो जी ध्यान से देखेंगे इस क्वेश्चन को, थोड़ा सा गलती नहीं करेंगे कहीं पे भी भाई। चलो डबल बॉन्ड भी डाल देते हैं भाई साहब और मजेदार कर देते हैं इस क्वेश्चन को। यहाँ पे मान लो Cl लगा हुआ है और यहाँ पे मान लो सी एच थ्री लगा हुआ है, ठीक है जी। अब इसके साथ H है, यहाँ पे भी C double bond O O H है, ठीक है जी। अब इस प्रकार से अगर बात करें तो <coughs> अच्छा दो, एक एसिड हैलाइड है और एक ये है, तो आप गड़बड़ा ना जाओ, ऐसा करते हैं इधर हम लोग आ, ये ना लेते हुए सी एच टू इसके साथ बी आर लेते हैं, चलो ऐसा कर लेते हैं, ठीक है। एक बार आप ऐसा करो, इस क्वेश्चन को देखो, कराऊंगा मैं, लेकिन आप एक बार प्लान बना लो मन में क्या करेंगे। ऐसे मेरे हिसाब से ये एसिड हैलाइड है, मेरे हिसाब से क्या मतलब एसिड हैलाइड ही है, और एसिड हैलाइड को हमें सबसे पहले प्रेफरेंस जो है वो देनी होती है। और अगर ऐसा है तो यहाँ पे हमारे पास वन आ जाएगा, यहाँ पे टू आ जाएगा, यहाँ पे थ्री आ जाएगा, यहाँ पे फोर आ जाएगा, यहाँ पे फाइव आ जाएगा, यहाँ पे सिक्स आ जाएगा। और आप देख सकते हैं यहाँ पे बेंजीन के साथ सब ब्रांचिंग है, बेंजीन के साथ सब ब्रांचिंग है। तो सब ब्रांचिंग में हमारे पास अब नंबरिंग हमेशा यहीं से शुरू करेंगे, तो one two three four five जाएंगे हम लोग, इसमें सब ब्रांचिंग में ऐसे नंबर कर देंगे, है ना। अब अगर सब ब्रांचिंग में ऐसे नंबर कर देंगे तो फाइव पे हमारे पास ये तिगड़मबाजी लगी हुई है और फोर सिक्स पे ब्रोमो, तो ऑब्वियसली बात है ब्रोमो पहले आता है ए बी सी डी के हिसाब से, तो सिक्स पे पहली बात तो आपने ब्रोमो लगा दिया। अब फाइव पे आते हैं, अब फाइव पे ये ब्रैकेट, ब्रैकेट क्योंकि because है सब ब्रांचिंग है, फिनाइल के भी थ्री पे क्लोरो है और फाइव पे मिथाइल है, फिनाइल के भी थ्री पे क्लोरो है और फाइव पे मिथाइल है, थ्री पे क्लोरो है और फाइव पे मिथाइल है, थ्री पे क्लोरो है, फाइव पे मिथाइल है, और ये पूरा का पूरा पांच पे लगा हुआ है कौन, सॉरी मैंने ब्रैकेट क्लोज कर दिया, और ये पूरा का पूरा है फिनाइल, है ना भाई। दोबारा से इसके थ्री पे क्लोरो है और फाइव पे मिथाइल और ये पूरा का पूरा फिनाइल है अपने आप में, समझ गए भाई। अब ऐसा कर, अगर ऐसा हो गया तो हमने इसका पूरा नाम लिख दिया। दोबारा से थ्री पे क्लोरो है, फाइव पे मिथाइल है और ये पूरा का पूरा फिनाइल है।
अब कोई और फंक्शनल ग्रुप नहीं बचता है, लेकिन छह कार्बन है। छह कार्बन का मतलब होता है हेक्स, और इस बार सब में सिंगल बॉन्ड नहीं है। आप देख सकते हैं थ्री पे डबल बॉन्ड बैठा हुआ है, तो हेक्स के थ्री पे हो गया ईन। अब ई लगाना है कि नहीं लगाना है भाई? यह है एसिड हलाइड, और एसिड हलाइड के लिए नाम के पीछे ऑयल क्लोराइड आता है, तो यहाँ पे ओ आने वाला है, तो इसका मतलब है हमें यहाँ पे ई हटाना होगा। तो ऑयल और क्लोरीन लगा हुआ है तो क्लोराइड। बहुत ही मजेदार सवाल हो गया ये तो, बहुत ही बढ़िया सवाल हो गया ये तो, और ये इसका नामकरण हो गया। ठीक है जी। अब आप सोच रहे हो क्या इतने बड़े नामकरण आते हैं? अरे भाई आपको असाइनमेंट दिया है science and fun ऐप पे, जो लेट आया है क्लास में मैं आपको बता दूं, हमने science and fun ऐप पे असाइनमेंट अपलोड कर दिया है, जाओ करो, आपको समझ में आ जाएगा एग्जाम में क्या आता है क्या नहीं आता है। उसमें ज़्यादातर क्वेश्चन गवर्नमेंट स्कूल के लास्ट ईयर के क्वेश्चन ही हैं। ठीक है जी। चलिए दो सवाल हैं, करते हैं, और इसके लिए आपको दो मिनट पूरे मिलेंगे करने के लिए बच्चों। दो सवाल हैं, दो मिनट पूरे मिलेंगे आपको, और वो है C H three O H O H C H two, ये बेंजीन है, आपको पता है, गोला ही मार सकते हैं, C double bond O O H. ये इसमें कोई सब ब्रांचिंग नहीं दी है मैंने, ठीक है ना, इसमें कोई सब ब्रांचिंग नहीं दी है, लेकिन फिनाइल है जिसके ऊपर आज हमने बात की है। C H three C H two और यहाँ पे C H C H three C H three. ये बहुत प्यारा सवाल है, बहुत प्यारा सवाल है, जल्दी करो, ये सब ब्रांचिंग का सवाल है, ठीक है जी, जल्दी करो। ये दो क्वेश्चन है, दो क्वेश्चन के लिए पूरे दो मिनट दे रहा हूं मैं आपको, कोई जल्दबाजी नहीं है, कोई जल्दबाजी नहीं है, जल्दी से कर दो भाई खटाक से।
हाँ जी हो गया। एटलीस्ट प्लान तो बना लिया होगा, I hope आपने प्लान तो क्रिएट कर ही लिया होगा इसका कि कैसे नामकरण करना है, क्या करना है, प्लान तो क्रिएट कर ही लिया होगा I hope इसका। चलिए चलिए ठीक है ठीक है ठीक है, आओ आगे बात करते हैं। तो सबसे पहली बात तो मेरे हिसाब से एक तो भैया सही होना चाहिए इसमें, क्योंकि अब हम बहुत दिन से नॉमेनक्लेचर कर रहे हैं, बहुत प्रैक्टिस भी आपने कर लिया, आपके एग्जाम भी बहुत करीब होंगे, तो अब अब आपका दोनों में से कोई एक तो सही होना ही चाहिए यार, ठीक है। दोनों सही हैं तो बहुत ही मजा आ जाएगा। चलो आओ, सबसे पहली बात तो कार्बोक्सिलिक भैया बैठे हैं, तो एक दो तीन चार पाँच, यहाँ पे दो हाइड्रोक्सी लगे हुए और एक फिनाइल है, तो H पहले आता है, तो इसका नाम हो जाएगा four comma four di hydroxy, क्योंकि दो लगे हुए हैं, four comma four di hydroxy, और टू पे लगा हुआ है फिनाइल। मेरा नाम एक लाइन में नहीं आएगा क्योंकि मैं इसी पेज पे कर रहा हूँ, लेकिन हमेशा नाम एक लाइन में ही आने चाहिए। तो टू पे आ गया फिनाइल। अब एक दो तीन चार पाँच का मतलब हो गया पेंट, पाँच मैं इसके बात कर रहा हूँ, लेकिन आपको इसी आगे करना है पेंट। सब में सिंगल बॉन्ड है, आप देख सकते हैं एन, और नाम के पीछे आ जाएगा ओइक एसिड, तो नाम हो जाएगा four four di hydroxy two phenyl pentanoic acid. अब यहां पे थोड़ा ध्यान देना है आपको, क्योंकि बेंजीन इस बार हमारा मेन चेन होने वाला है, मतलब बेंजीन आएगा फिनाइल नहीं। लेकिन ये हमारे पास इथाइल है, लेकिन ये आप देख सकते हैं सब ब्रांच है। तो अगर मैं वन टू थ्री से शुरू करता हूं तो थ्री पे बैठा हुआ इथाइल, लेकिन वन पे अब ये हमारी मेन चेन है तो वन टू, अब ये सब ब्रांच है क्योंकि ये हमारी सब ब्रांच की मेन चेन होगी और ये बाहर चला गया। तो इसमें हमारे वन पे बैठा हुआ है कौन, इसके खुद के वन पे बैठा हुआ है मिथाइल, इसके खुद के वन पे बैठा हुआ है मिथाइल, ये कौन है इथाइल, ये कौन है इथाइल, और ऐसे ही थ्री पे भी कौन बैठा हुआ इथाइल। मैंने गलती कर दी, इथाइल वाला पहले आएगा, सॉरी इथाइल वाला पहले आएगा, और इथाइल वाला अगर पहले आएगा तो बच्चों उसका पोजीशन भी पहले आएगी, सॉरी तो ये वन होगा, सॉरी ये टू होगा और ये थ्री होगा, क्योंकि ई पहले आता तो इथाइल को पहले नंबर देंगे। तो वन पे बैठा हुआ है एक तो इथाइल, और इसमें भी और इसमें भी थ्री पे बैठा हुआ है, थ्री पे बैठा हुआ है क्या ये पूरा। आप इसमें ये मेन चेन है, साइड की मेन चेन है, और ये हमारे पास आ गया वन पे मिथाइल, वन पे मिथाइल, और ये खुद कौन है, इथाइल। लेकिन बेंजीन इस बार हमारा मेन चेन होगा, लेकिन बेंजीन इस बार हमारा मेन चेन होगा क्योंकि और कोई है नहीं जो इससे ज्यादा प्रेफर्ड। जैसे यहाँ पे कार्बोक्सिलिक था तो फिनाइल हमारा साइड चेन हो गया, लेकिन यहाँ पे बेंजीन हमारा मेन चेन हो जाएगा। डन है, डन है, डन है, डन है। तो इस प्रकार से बच्चों हम यहाँ पे इसका नामकरण जो है वो कर सकते हैं। और इसकी प्रैक्टिस जित मेरे हिसाब से नामकरण हमने खत्म किया है। अब अगले लेक्चर में आइसोमेरिज्म लाएंगे और ये चैप्टर खत्म कर देंगे। आइसोमेरिज्म मतलब आइसोमेरिज्म में ही सिर्फ चैप्टर खत्म नहीं होगा, आइसोमेरिज्म, इलेक्ट्रोफाइल्स, न्यूक्लियोफाइल्स था ना। हो सकता है अगला लेक्चर बहुत बड़ा हमें लेना हो, एक लेक्चर लूंगा लेकिन बहुत बड़ा लूंगा ताकि हमारा ये चैप्टर खत्म हो जाए, ठीक है। हो सकता है वो लेक्चर डेढ़ घंटे का हो, लेकिन हम चैप्टर खत्म कर देंगे, बाकी सारी चीज़ें ऑर्गेनिक के पढ़ के। बट मैं हमेशा से बोलता आया हूँ, नॉमेनक्लेचर हमेशा टीचर के एंड से खत्म होता है, बच्चे के एंड से कभी भी नहीं, क्योंकि आपको इसकी जितनी प्रैक्टिस कर, की जाए उतनी कम है। और इसीलिए science and fun ऐप पे असाइनमेंट डाल दिया गया है, प्लीज़ जाके वो कर लो, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आपको उसमें मिलने वाले हैं, ठीक है जी। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में। Thank you so much, thank you.